Hello dear learners, PG is here and welcomes you in Pg Point. आज के इस सेशन में मैं आपको बता रही होंगी कि CTET जो आपका पेपर वन है उसकी मैं कंप्लीट बातें बताऊंगी। कंप्लीट बातें का मतलब है किस सब्जेक्ट की तैयारी आप कहाँ से करें कि आपके पांचों सब्जेक्ट की तैयारी पूरी हो जाए, कौन सा प्रैक्टिस सेट या कौन सी बुक्स से हम क्वेश्चंस करें या हम ईवीएस कहाँ से पढ़ें, तो हम सब कुछ आपको बता रहे होंगे। बस आप सेशन के एंड तक बने रहिएगा, ठीक है। आपका पेपर वन अपने आप क्लियर होगा अगर आपने इतनी मेहनत की है तो। तो पहली बात तो मैं बता दूं आपको कि CTET दो चरणों में आपका आयोजित किया जाता है भाई। एक आपका मीटिंग वन में एग्जाम होगा और एक मीटिंग टू होगा सेम डे। जिन बच्चों ने दो भरे होंगे, है ना, जिन बच्चों ने एक पेपर भरा होगा उनका सिंगल मीटिंग में होगा। लेकिन CTET दो चरणों में आयोजित किया जाता है। पहला चरण होता है कक्षा एक से पाँच के लिए, यानी प्राइमरी वालों के लिए, और दूसरा होता है कक्षा छः से आठ के लिए, जिसे आप पेपर टू बोलते हैं। प्रश्नों की संख्या आपकी डेढ़ सौ रहेगी प्रत्येक विषय में। पूर्णांक आपका डेढ़ सौ रहेगा, यानी कि एक नंबर का एक क्वेश्चन कह सकते हैं। परीक्षा की अवधि जो होगी वो आपकी कितने घंटे होगी? दो घंटे तीस मिनट, यानी ढाई घंटे, या आप बोल सकते हैं कितने भैया, नब्बे मिनट, ठीक है। नकारात्मक अंकन नहीं होगा, यानी निगेटिव मार्किंग आपकी नहीं होगी। पेपर का जो माध्यम होगा ना वो द्विभाषी होगा, यानी कि बाइलिंगुअल पेपर होगा। बाइलिंगुअल का मतलब है जैसे मान लीजिए सीडीपी का प्रश्न है, अगर वो इंग्लिश में लिखा है तो वो आपको हिंदी में भी लिखा मिलेगा। आपको जो भाषा समझ में आए आप उससे क्वेश्चन को पढ़ के आंसर कर सकते हैं। कभी-कभी कुछ बच्चे थोड़ा सा दिमाग लगाते हैं, जिस क्वेश्चन में उनको कंफ्यूजन होता है, तो मान लो इंग्लिश मीडियम वाला बच्चा है तो हिंदी मीडियम वाले क्वेश्चन को पढ़ लेता है, और हिंदी मीडियम वाला है तो इंग्लिश मीडियम में कर ले, पढ़ लेता है। लेकिन ऐसा सिर्फ कंफ्यूजिंग क्वेश्चंस में ही करना चाहिए। यदि आप सब क्वेश्चन में ऐसा करेंगे तो आपका टाइम खराब होगा, है ना। तो जो इसमें लैंग्वेज में आपकी पढ़े पकड़ है उसी में आप उसको पढ़ो, है ना, ठीक है। पेपर वन की अगर मैं बात करूं तो उसमें सबसे पहला जो आपका विषय होता है वो होता है बाल विकास और शिक्षण शास्त्र का, यानी कि चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागॉजी के, जिसमें आपके तीस क्वेश्चन आएंगे तीस नंबर के। लैंग्वेज वन होती है आपकी तीस नंबर की, जिसके तीस क्वेश्चन आएंगे। लैंग्वेज टू आपकी तीस नंबर की, जिससे तीस क्वेश्चन आएंगे। मैथ्स आपकी आती है तीस नंबर में, तीस नंबर में पंद्रह नंबर की मैथ्स और पंद्रह नंबर की पेडागॉजी रहती है, ठीक है। ऐसा सब में होता है। पंद्रह नंबर का विषयात्मक प्रश्न पूछा जाएगा, पंद्रह नंबर का आपका शिक्षा शास्त्र से संबंधित, तीस नंबर का होगा आपका पेपर। उसके बाद में बात आती है ईवीएस की, तीस नंबर का तीस क्वेश्चन आएंगे, जिसमें कि पंद्रह नंबर आपके कंटेंट से और पंद्रह नंबर आपके पेडागॉजी से संबंधित होंगे। अब मैम इसके अंदर कौन कौन से चैप्टर्स आते हैं? भाई बात ये आती है ना कि हर एक विषय के अंदर मैम चैप्टर्स बता दीजिए, हम उस हिसाब से पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हमने आपको बाल विकास और शिक्षा शास्त्र बताया, तीस नंबर का क्वेश्चन आएगा। तो तीस में पंद्रह नंबर के क्वेश्चन तो आपके बाल विकास के इन टॉपिक्स से आएंगे। कौन कौन टॉपिक्स, तो टॉपिक्स भी भैया डिटेल में देख लो, आप लोग एक कॉपी में नोट कर लो, जहां आप लोग सोई सोई करते हो या पढ़ाई करते हो वहां इसको पेस्ट कर लो। भैया पहला बाल विकास का टॉपिक कि विकास की अवधारणा तथा अधिगम के साथ इसका संबंध बालकों के विकास के सिद्धांत, आनुवांशिकता और पर्यावरण का क्या प्रभाव है, समाजीकरण की प्रक्रियाएं, सामाजिक विश्व और बच्चे, शिक्षक, माता पिता और मित्र से संबंधित जो संबंध होते हैं उनसे संबंधित प्रश्न। उसके बाद में जीन पियाजे हो गए, कोहलबर्ग हो गए, वाइगोत्स्की हो गए, इनके निर्माण और आलोचनात्मक दृष्टिकोण। बाल केंद्रित और प्रगतिशील शिक्षा की अवधारणा, बुद्धि के निर्माण का महत्वपूर्ण परिप्रेक्ष्य, बहुआयामी बुद्धि, भाषा और चिंतन, समाज निर्माण के रूप में लिंग, लिंग भूमिकाएं, लिंग पूर्वाग्रह और शैक्षिक व्यवहार। साथ में शिक्षार्थियों के के मध्य वैयक्तिक भिन्नता पाना, जैसे कि बच्चे हैं उनके में अलग अलग चीज़ें पाई जाती हैं, भाषा, जाति, लिंग, समुदाय, धर्म आदि प्रकार की विविधताएं पाई जाती हैं। इनके आधार पर अंतरों को समझना, मतलब इन टॉपिक्स से संबंधित आपके क्वेश्चंस बनेंगे Ctet में। बाल विकास तो बहुत बड़ा है, आप कितना पढ़ लोगे, तो Ctet इन टॉपिक से क्वेश्चन पूछता है, ये हम आपको बता रहे हैं, ठीक है। उसके बाद में ऑप्शन बी है आपका भैया समावेशी शिक्षा जो आपका होता है ना, समावेशी शिक्षा की अवधारणा और विशेष आवश्यकता वाले बालक, इनसे संबंधित आपके पांच प्रश्न बनेंगे। जो पांच प्रश्न आपके किससे बनेंगे भैया, वंचित और वंचित सहित विविध पृष्ठभूमि के शिक्षार्थियों की आवश्यकताओं को समझना, अधिगम संबंधी समस्याएं, अपंग आदि वाले बच्चों की जरूरतों को समझना और प्रभावशाली रचनात्मक विशेष रूप से सक्षम शिक्षार्थियों की आवश्यकता समझना। अब देखो आपने क्या देखा कि पंद्रह नंबर के क्वेश्चंस आपके इससे बने बाल विकास के प्राथमिक विद्यालय के बच्चे के, पांच नंबर के क्वेश्चन आपके समावेशी शिक्षा से बन रहे हैं, यानी कि बीस नंबर हो गए। फिर दस नंबर जो बचे आपके वो बनेंगे आपके भैया किससे, दस नंबर के क्वेश्चन बनेंगे आपके अधिगम और शिक्षण शास्त्र, जो आपका लर्निंग होता है ना उससे, कि बच्चे किस प्रकार से सोचते हैं, सीखते हैं, है ना, शिक्षण और सीखने की क्या बुनियादी प्रक्रियाएं होती हैं, बालक एक समस्या समाधान करता है और एक वैज्ञानिक अन्वेषक के रूप में क्यों देखा जाता है, है ना, बालकों में सीखने की वैकल्पिक अवधारणा होगी, संज्ञान, भावनाएं, प्रेरणाएं और अधिगम। उसके बाद में अधिगम में योगदान देने वाले कारक और उसके बाद में एनईपी 2020 से संबंधित, 2022 लिखा है यहाँ पे, एनईपी 2020 से संबंधित क्वेश्चन आपके बनेंगे। अगर मैं बात कर लूँ किसकी भैया, बाल विकास और शिक्षण शास्त्र की। अब मैम ये हम पढ़ें कहाँ से, तो इसके लिए भी हम आपको एक बुक रिकमेंड करेंगे, वो आप देख लीजिएगा। बाकी सब्जेक्ट का डिटेल सिलेबस पूरा सुन लीजिए, इसको आप स्क्रीनशॉट लेकर के लिख लेना, इसको आप जहाँ बैठ रहे हो वहाँ पढ़ लेना आराम से, तब आप सिलेबस के हिसाब से तैयारी करिएगा। अभी लैंग्वेज कहाँ से पढ़नी है, लैंग्वेज भी हम आपको बताते हैं। जो आपने भाषा एक में चुनाव किया है, चाहे हिंदी का किया हो चाहे अंग्रेजी का, कौन सी भाषा का करना चाहिए, इसके लिए हमने वीडियो बनाया था, होप कि आपने देख लिया होगा। अनदेखे गद्यांश यानी कि अपठित गद्यांश जिनको आप कहते हैं, जिसमें आपके दो पैसेज यानी अंश, एक गद्य या नाटक और एक कविता के प्रश्नों के साथ समझ, अनुमान, व्याकरण और मौखिक क्षमता यानी पद्य यानी कि पैसेज, अंश, साहित्यिक, वैज्ञानिक, वर्णनात्मक के तर्कमूलक हो सकता है, ठीक है। ये भाषा एक की बात हो रही है। उसके बाद में आपका भाषा विकास और शिक्षण शास्त्र से संबंधित प्रश्न होंगे, अधिगम और अर्जन हो गया, भाषा अध्यापन के सिद्धांत होंगे, सुनने बोलने की भूमिका, विचारों को संप्रेषित करना, मौखिक, और ये सारी चीजें आप जो देख पा रहे हैं, सुनकर बोलकर समझना चीजों को, ये आपका पेपर वन में पूछा जाएगा यदि आपने हिंदी ले रखा है। यदि मैम कोई और भाषा चुना है तो हमने कहा कोई और भाषा चुना है तो पेडागॉजी तो आपकी यही आनी है, है ना, कॉमन होती है। भाषा दो की अगर मैं बात करूं तो भाषा दो में भी यदि आपने अंग्रेजी चुना है तो आपके वही अनसीन पैसेजेस आएंगे दो, जिसमें कि एक आपका गद्य या नाटक का होगा, एक कविता के प्रश्नों के साथ होगा, इस तरीके से आपका ये आएगा। और इंग्लिश पेडागॉजी आपकी आएगी, क्या आएगी, इंग्लिश पेडागॉजी आएगी आपकी, है ना। Opt two languages in which you wish to appear for CTET, list of language and code are as follows. ये आपके कुछ कोड हैं, इस तरीके से आप अपनी भाषा को चुनाव कर सकते हैं, है ना, इस तरीके से ये कोड डाल करके। ये तो आप जब फॉर्म फिल करेंगे तभी होगा। उसके बाद में बात आती है मैम पेपर वन की मैथ्स में क्या क्या आता है। अगर हम पेपर वन की जो आपकी तीस नंबर की मैथ्स आती है इसकी बात करें तो पंद्रह नंबर के तो आपके मैथ्स के नॉर्मल क्वेश्चंस आते हैं और पंद्रह नंबर की गणित पेडागॉजी आती है। क्या क्या आता है मैथ्स में, तो ज्यामिति, हमारे चारों ओर जो विद्यमान ठोस पदार्थ है उनसे संबंधित, हमारे आसपास के ठोस पदार्थ, नंबर, जोड़ना घटाना, गुणा भाग, माप, वजन, समय, आयतन, आंकड़ा प्रबंधन, पैटर्न और राशि, इनसे संबंधित क्वेश्चन बनेंगे पंद्रह। पंद्रह क्वेश्चन बनेंगे आपके गणित की जो आपकी तार्किक सोच की प्रकृति है, है ना, पाठ्यचर्या में गणित का स्थान क्या होता है, मतलब करिकुलम में मैथ्स का क्या स्थान होता है, गणित की भाषा, सामुदायिक गणित, औपचारिक और अनौपचारिक तरीके से मूल्यांकन करना, शिक्षण की समस्याएं, त्रुटि विश्लेषण और सीखने और सिखाने के संबंधित पहलू, नैदानिक और उपचारात्मक शिक्षण, इससे संबंधित आएंगे। अभी लास्ट में हम आपको बता रहे होंगे कि कौन से विषय की तैयारी आप कैसे करेंगे, ठीक है। तो पहले एक बार आप detailed syllabus देखो, फिर हम आपको बताएंगे कि इनको तैयार कैसे करना है। लास्ट सब्जेक्ट होता है आपका भैया क्या, पर्यावरण अध्ययन, जो सबसे आसान माना जाता है, जिसमें आप बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हैं। ईवीएस पंद्रह नंबर का आपका कौन से विषय वस्तु से क्वेश्चन आएंगे, पंद्रह नंबर की आपकी ईवीएस की पेडागॉजी आएगी। ईवीएस में जो आपकी छह थीम्स है ना, परिवार और दोस्त, जिसके अंतर्गत उप कह सकते हैं सब थीम्स में रिश्ते, कार्य और खेल, पशु और पौधे आ जाएंगे। दूसरी थीम भोजन, आश्रय, पानी, यात्रा, चीजें जो हम बनाते हैं और करते हैं, है ना, ये छह थीम्स आएंगी। इनसे आपके पंद्रह क्वेश्चंस बनेंगे, पंद्रह आपके बनेंगे अध्यापन संबंधी मुद्दे, यानी ईवीएस की जो पेडागॉजी होती है, जैसे ईवीएस की अवधारणा और दायरा कितना है, ईवीएस का क्या महत्व है, है ना, पर्यावरण अध्ययन क्या है, पर्यावरण शिक्षा क्या है, सीखने के सिद्धांत, विज्ञान और सामाजिक विज्ञान का दायरा, अवधारणाओं को प्रस्तुत करने के दृष्टिकोण, गतिविधियां, बहस, सीसीई, और उसके बाद में शिक्षण सामग्री, सहायक सामग्री, समस्या, ये सब चीजें आपकी आएंगी, ठीक है। अब देखिए भाई, सबसे पहले बात की थी हमने भैया बाल विकास और शिक्षा शास्त्र की, तो अग्रवाल एग्जाम कार्ट वालों के आपके सामने ये बुक है जिसमें आप ले सकते हैं। ये आपकी पेपर वन और टू दोनों के लिए उपयोगी है। बाल विकास और शिक्षा शास्त्र की आपकी कंप्लीट तैयारी इसी से हो जाएगी, ठीक है। बाल विकास और शिक्षा शास्त्र की जो आपकी कंप्लीट प्रिपरेशन है वो आपकी इसी से हो जाएगी। इसकी जो विशेषताएं हैं वो ये हैं कि इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि एनसीईआरटी की संपूर्ण पाठ्य सामग्री का समावेश किया गया है, संपूर्ण थ्योरी को विस्तृत एवं सरल भाषा में बिंदुवार तरीके से प्रस्तुत किया गया है, साढ़े चार सौ से ज़्यादा महत्वपूर्ण अध्यायवार प्रश्नों का समावेश किया गया दो प्रैक्टिस सेट के साथ में। ज़्यादा महंगी पुस्तक नहीं है, मात्र एक सौ निन्यानबे की है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा या मार्केट से भी आप ले सकते हैं। कंटेंट की बात करें तो पहले इन्होंने अपना इंडेक्स दे रखा है, उसके बाद में हम आपको दिखा देते हैं कि इसका चैप्टर वन कैसे दिख मिलेगा। सबसे पहली बात, जैसे चैप्टर वन आपका शैक्षिक मनोविज्ञान से संबंधित आना है, तो उसमें पहले आपको यहाँ पर वन लीनियर पॉइंट के बेसिस पे समझा दिया जाएगा कि मनोविज्ञान की उत्पत्ति क्या हुई है। इस तरीके से जैसे ही आपका ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा पूरा, उसके बाद में आपको इसी चैप्टर से संबंधित एमसीक्यूज।
देखने को मिलेंगे, है ना। अब जैसे कि मान लीजिए चैप्टर वन का इन्होंने वन लीनियर पॉइंट के हिसाब से कंप्लीट कर दिया, अब उससे संबंधित आप देख पा रहे हैं ये एमसीक्यूज देखने को मिलेंगे। जब ये एमसीक्यूज कंप्लीट हो जाएंगे तो इसकी आंसर की आपको गिवन होगी। इस तरीके से आप यहाँ से कंप्लीट कर सकते हैं। क्या कंप्लीट कर सकते हैं? बाल विकास और शिक्षा शास्त्र अपना अग्रवाल एग्जाम कार्ड की बुक जिसको आप मंगवा सकते हैं, ठीक है। सबसे अल्टीमेट आप हम कह सकते हैं कि यहाँ से तैयारी कर सकते हो। और अच्छी बात यह कि ये बुक आपके लिए आगे चल के बेकार नहीं होगी। क्यों? क्योंकि जब आपको आगे चल के टेट देना पड़ेगा ना, तो केंद्र एवं सभी राज्य की टेट परीक्षाओं के लिए ये आपकी उपयोगी है। भाई आज आप CTET दे रहे हो, कल हो सकता है आपका यूपी टेट देने का मन हो, एमपी टेट देने का मन हो, राजस्थान टेट देने का मन हो, तो आपके लिए ये बुक वहां पर भी उपयोगी साबित होगी, ठीक है। अब देखिए, अब मान लीजिए कि मैम नहीं, हमको थ्योरी आती है, हमको सिर्फ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है, तो हमने कहा फिर से अग्रवाल एग्जाम कार्ट वालों की आपके सामने एक पुस्तक है बाल विकास और शिक्षा शास्त्र की। अभी हम इंग्लिश पेडागॉजी और आपकी ईवीएस से संबंधित बात कर रहे होंगे, लेकिन पहले आप ये समझिए। तो बाल विकास और शिक्षा शास्त्र की अगर हम बात करें तो आप यहाँ से सोलह सौ प्लस क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर सकते हैं चैप्टर वाइज। 2011 से 22 तक बाईलिंगुअल किताब है आपकी ये, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और आप मार्केट से भी परचेज कर सकते हैं। इसकी सबसे खास बात यह है कि इंडेक्स के बाद में जैसे चैप्टर नंबर वन है, आपको अलग से प्रैक्टिस करने की जरूरत नहीं है। चैप्टर नंबर वन जैसे कि विकास की अवधारणा और उसका अधिगम से क्या संबंध है, तो इससे संबंधित जो भी क्वेश्चन है वो तो दिए ही दिए हैं, जो पुराने मतलब पेपरों में इस चैप्टर से संबंधित क्वेश्चन बने वो भी दिया हुआ है। अब जैसे मान लीजिए जो अभी जनवरी में पेपर हुआ है तो साफ साफ दिया कि भैया पाँच जनवरी 2022 को ये पूछा गया था, ये 12 जनवरी को पूछा गया था ये क्वेश्चन, इसी किससे, इसी टॉपिक से संबंधित, इसी चैप्टर से संबंधित। तो ये अगर आप लगा लोगे सारे क्वेश्चंस तो हमको नहीं लगता कि एग्जाम आपका मतलब नहीं अच्छा होगा, क्योंकि जैसे पहला क्वेश्चन का आंसर डी है तो ये डी क्यों है, इसका इन्होंने व्याख्यात्मक हल दे रखा है यहाँ पे, ठीक है। तो इस तरीके से आप इनकी ये पुस्तक भी मंगा सकते हैं। इसमें अल्टीमेट बात यह है कि ये भी अग्रवाल एग्जाम कार्ट वालों के, लेकिन 1600 प्लस क्वेश्चन है बाल विकास और शिक्षा शास्त्र के। अगर आपको थ्योरी मजबूत है तो आप ये पुस्तक ले लो, इससे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर सकते हो, है ना। अब देखिए बात आती है इंग्लिश की, तो यानी कि अब हमने आपकी बात किसकी कर ली भैया, सीडीपी की कर चुके हैं हम, आप यहाँ से प्रिपेयर कर सकते हैं। दूसरा चैनल हम आपको ऑलरेडी एक वीडियो के माध्यम से बता चुके हैं, तो चैनल तो हम बता ही चुके हैं, हम रोहित सर को देख सकते हैं, हिमांशी मैम को देख सकते हैं, है ना। और आप बाल विकास के लिए सचिन अकेडमी वाले सर को, अड्डा टू फोर सेवन, बहुत से चैनल्स हमने आपको बताए, आप उनको देख सकते हैं, ठीक। अब बात आती है मैम लैंग्वेज वन और लैंग्वेज टू की प्रिपरेशन कैसे करें। मान लो कि लैंग्वेज वन में आपने हिंदी ले लिया, मान लेते हैं हम, और लैंग्वेज टू में आपने इंग्लिश ले लिया। तो हिंदी के लिए आप एक काम करिए, जो प्रीवियस ईयर प्रैक्टिस सेट होता है ना, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पैसेज वाले, वो पैसेज लगाना शुरू कर दो 2016 से, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, मतलब। और लगाना कहाँ से शुरू करोगे, पीछे से। पीछे से का मतलब पहले 2022 वाला जो जनवरी में पेपर हुआ है उसके पैसेज लगाओ, फिर 2021 वाला, और खुद से लगाओ, देखो कहाँ गलती कर रहे हो, पैसेजेस लगाओ, अपने आप चीजें क्लियर होती चली जाएंगी। सेम काम आपको लैंग्वेज टू में भी करना है, प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चंस हैं पैसेज वाले उनको सॉल्व आउट करना है, ठीक है। उसी से सबसे अच्छी प्रैक्टिस हो जाएगी आपकी। अब बच्ची कुछ बात, मैम मैथ्स कहाँ से पढ़ें और ईवीएस का क्या करें। मैथ्स हम आपको बाद में बताते हैं, पहले ईवीएस बताते हैं क्या करो। क्लास थर्ड फोर्थ और फिफ्थ की एनसीईआरटी पढ़ लो, ठीक है। अगर आपने थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ की एनसीईआरटी पढ़ ली तो पंद्रह नंबर तो यहाँ से पक्के हो जाएंगे, पक्का हंड्रेड एंड टेन परसेंट अगर अच्छे से पढ़ लिया। अब बचे मैम पंद्रह नंबर पेडागॉजी के, वो कैसे करें? हमने कहा, हमने आपको एक टीचर सजेस्ट किया था, आ, कौन सी मैम, मनु राठी मैम, उनसे आप पढ़ सकते हैं। Let's learn पे हिमांशी मैम की ईवीएस की कुछ पेडागॉजी पढ़ी हुई है, आप वो देख सकते हैं, ठीक है। इतनी बात समझ में आ गई पेपर वन की। अब बची कुछ ही बात आपकी पेपर वन में किसकी, मैथ्स की। मैथ्स का क्या करें? देखिए मैथ्स आपका एक ऐसा विषय है कि जो टीचर आपको समझ में आ जाए वही बढ़िया। मतलब जैसे मैंने तो रिकमेंड किया कि let's learn पे आपके एक सर पढ़ाते हैं, उदय सर, उदय सर पढ़ाते हैं let's learn पे मैथ्स, बहुत अच्छी मैथ्स पढ़ाते हैं, एकदम CTET के लेवल की बहुत अच्छी मैथ्स पढ़ाते हैं। अब हो सकता है कि आपको इनकी मैथ्स ना समझ में आ रही हो, आप अड्डा टू फोर सेवन पे कोई टीचर पढ़ा रहे हो, है ना, या हम कह सकते हैं टीचिंग रोजगार विद अंकित पे कोई टीचर पढ़ा रहे हो, सचिन सर पढ़ा रहे हो, या कोई भी पढ़ा रहा हो, आपको उनकी मैथ्स ज़्यादा समझ में आती है। तो मैथ्स माने मतलब मैथ्स का मतलब ही होता है कि प्रैक्टिस, आप जितनी प्रैक्टिस कर पाओगे आपको मैथ्स उतनी अच्छी आएगी। तो जो चैप्टर्स हैं ना उनको उठा करके आप पढ़ लो, उससे संबंधित क्वेश्चंस लगाओ, जो प्रीवियस ईयर पेपर है उसके क्वेश्चंस देखो कि कैसे पूछे गए थे, उन्हीं क्वेश्चंस को लगाओ, देखो कर पा रहे हो कि नहीं। कॉन्सेप्ट, अब जैसे मान लो H C F L C M आना है, सपोज that example ले लो, तो आप H C F L C M YouTube में या अपने जो भी आपके सर हों आसपास जिनसे आप पढ़ते हो, भैया से दीदी से, उनसे अपना पढ़ लो। उसके बाद में जो प्रीवियस ईयर में H C F L C M से क्वेश्चंस बन रहे हो वो आप करो। ये हमने H C F L C M सिर्फ एग्जाम्पल के लिए दिया, बाकी आप जो जो आपका DETAILED SYLLABUS है मैथ्स का उसके अनुसार आप करिएगा। हम्म, तो इस तरीके से हमने आपको पांचों सब्जेक्ट्स बता दिए। सीडीपी के लिए बुक रिकमेंड किए, बाकी चैनल्स भी रिकमेंड किए, बाकी आपका जैसे इच्छा है ना। लैंग्वेज वन लैंग्वेज टू के लिए प्रीवियस ईयर के अनसीन पैसेजेस लगा डालो सब। मैथ्स के लिए आपको जो टीचर समझ में आए वही अच्छा है, क्योंकि मुझे तो वो समझ में आ रहे, हो सकता है आपको कोई और समझ में आते हो, है ना। या आप लोग मैथ्स किन टीचर से पढ़ रहे हैं ये हमें वीडियो के एंड में कमेंट सेक्शन में बताना नहीं भूलिएगा। और ईवीएस आपको कहाँ से पढ़नी है, कैसे कंप्लीट करना है खुद से, यह भी हमने आपको बता दिया है। तो ये थी एक छोटी सी जानकारी। यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा। ना सिर्फ CTET अपितु अन्य टीचिंग एग्जाम से संबंधित जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करने की कोशिश करें। ये थी एक छोटी सी जानकारी। और बाकी बीएड फर्स्ट सेमेस्टर वालों की क्लासेस पाँच नवंबर से शुरू हो रही हैं, और जिसमें कि आपको सुबह एक क्लास मिलेगी आठ बजे, जिसमें आपको तीन दिन शिक्षा के दार्शनिक परिप्रेक्ष्य, तीन दिन समाजशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य पढ़ाया जाएगा। एक क्लास बीएड फर्स्ट ईयर वालों को, बीएड सॉरी फर्स्ट सेमेस्टर वालों को मिलेगी शिक्षा के मनोवैज्ञानिक परिप्रेक्ष्य से। जो ये क्लास है ये आपके CTET के दृष्टिकोण से भी इंपॉर्टेंट है। ये क्लास आपको मिलेगी शाम को सात बजे। जो हमारा बीएड थर्ड सेमेस्टर का बच्चा है उसकी क्लासेस भी तीन तीन दिन होंगी, और आप ये मान के चलिए सवा एक बजे से दो बजे के बीच में, ठीक है।
ये आपका पाँच नवंबर का टाइम टेबल है। इस तरीके से हम लोग कुछ अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू कर रहे होंगे। ये थी एक छोटी सी जानकारी। मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो के माध्यम से। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा, हमेशा खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, कभी अपने लिए तो कभी अपनों के लिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना तथा कमेंट सेक्शन में कमेंट करना नहीं भूलिएगा। यदि आपको CTET से संबंधित कुछ पूछना है तो बेझिझक निसंदेह आप हमसे पूछ सकते हैं। धन्यवाद।